श्री कृष्ण कन्हैया लाल की जय। श्री निजानंद स्वामी की जय। श्री प्राणनाथ प्यारे की जय।
कहे वेद वैराट कछुए नहीं, जैसे आकाश फूल। ए चौदे तबक जरा नहीं, ना कछु डाल न मूल।
ना कछु डालन मूल। श्री कृष्ण कन्हैया लाल की जय। नश्वर जगत के संदर्भ में कह रहे हैं, विश्व में मुख्य दो धाराएं चलती है, एक वैदिक धारा और दूसरी कतेब धारा। तो वैदिक परंपरा में भी ये पूरा ब्रह्मांड है, उसके लिए तो कुछ भी नहीं है, देखने मात्र के लिए है, ऐसा माना है। तो इसी प्रकार से कतेब धारा में, कतेब परंपरा में भी यही बात कही है, वो समझा रहे हैं। कतेब में भी यों कया चौदह तबक ए जोए। तो चौदह तबक जो जोए का तात्पर्य जो चौदह चौदह लोक हैं, एक जरा नजरो न आवई, जाके टूक न होवे दोए। ये तो एक जरा मतलब कण, एक कण के जितने भी नहीं है कि जिसके दो टुकड़े नहीं कर सकते। तो एक कण जिसके दो टुकड़े नहीं कर सकते, इतना भी अस्तित्व नहीं है इस ब्रह्मांड का। इस तरह से कते परंपरा में भी समझाया है। ऐसा चौदह तबका का नमूना क्यों हक को दिया जाए। तो इसलिए ऐसे ऐसा चौदह लोक उसके उसके उदाहरण सत्य के लिए, परमात्मा के लिए कैसे दे सकेंगे। ये शब्द झूठी जीमी का क्यों सकी अरस पहुँचाए। इसलिए झूठी जीमी का तात्पर्य नश्वर जगत, तो नश्वर भूमि के शब्द हैं। जब ये सब कुछ नश्वर है तो ये शब्द परमधाम तक, अखंड तक कैसे पहुंच सकते हैं, मतलब अखंड का वर्णन कैसे कर पाएंगे। सो सकिए क्यों सकिए अरस पहुंचाए। परमधाम पहुंचाने का तात्पर्य परमधाम का इनके द्वारा फिर परमधाम का वर्णन कैसे हो सकता है। कही जाए न शोभाए न मुख, ना कछु दई जाए साख। तो इनसे इन शब्दों के द्वारा इस मुख से न तो परमात्मा की शोभा बताई जा सकती है, ना कछु दई जाए साख, न उनकी साक्षी दी जा सकती है। एक जरा हरफ न पहुँचाई, एक वाक्य भी बताया नहीं जा सकता, वो अखंड को समझाने के लिए सक्षम नहीं है। जो शब्द कहिए कई लाख, ऐसे करोड़ों शब्द क्यों न कहे जाएं, तो उनमें से एक भी बताने के लिए सक्षम नहीं है। ना अरश बका किन देखिया, नहीं किसी ने अभी तक अखंड धाम को देखा। ना कछु सुनिया कान, न किसी ने अभी तक सुना अपने कानों से, ना आँखों से देखा, ना कानों से सुना। तरफ भी कि न पाई नहीं, किस दिशा की ओर है उसको, उस दिशा का भी किसी को पता नहीं चला। तो करे सो कौन बयान, तो फिर दुनिया में ऐसे परमधाम का पूर्ण ब्रह्म परमात्मा का विवरण कौन देगा। बयान, बयान देना मतलब बताना, वर्णन करके बताना। एक कया अरश अजीमा दूजा सदर तुल मुंतहा, तो ऐसा कहा है ये कतेब धाराओं में भी। एक अर्श अजीम श्रेष्ठ धाम, दूसरा सदरतुल मुंतहा, ऐसा करके कहा। तो उसके लिए ये वैदिक परंपरा में, जिसको कतेब परंपरा में अर्श अजीम कहते हैं, उसको वैदिक परंपरा में परम धाम, अजीम का अर्थ होता है श्रेष्ठ, अर्श ए अजीम श्रेष्ठ धाम, तो परम धाम हो गया। और दूसरा सदरतुल मुंतहा, इसके लिए अब ऐसा माना है कि यह एक है, ऐसा मानते हैं, तो वो क्या हो सकता है, तो अब ये उसके लिए है, क्या बोलेंगे, अक्षरधाम के लिए। तीसरा कया मलकुत, तीसरा, तीसरे स्थान को मलकुत कहते हैं, जो अरस फिरस्तों का, वो फिरस्तों का अरस है, ऐसा करके मान देते हैं। इस प्रकार की मान्यता है। ये तीनों अरस मुखते, ये तीनों धाम के विषय में मुंह से कहते तो हैं, पर बेवरा न पासे की न, किंतु किसी के पास में भी उसका विवरण नहीं है। ये दुनिया क्यों समझे, हकीकत खोले बिना, तो इसलिए यथार्थ बात को समझाए बिना दुनिया को कैसे समझ में आएगी। हक हुकुम जाहिर हुआ, तो मुझे तो पूर्ण ब्रह्म परमात्मा का आदेश हुआ है। दो हादी हुए मेहरबान, तो हादी सदगुरु, ये दोनों बातों पर, अखंड और नश्वर दोनों बातों पर सदगुरु कृपालु बने हैं। उन्होंने दोनों बातें समझा दी।
हादी हुए दो मेहरबान, दोनों बातों के लिए हादी है, सदगुरु है, कृपालु बने हैं। उन्होंने कृपा की और मुझे नश्वर जगत को भी बता दिया और अखंड को भी बता दिया। इसमें अनेक लोग दो हादी कह करके उसको भी बताते हैं, एक सदगुरु के लिए, एक रसूल के लिए बोलते हैं। तो इसमें ये लगता है कि दोनों बातें जिसको जिस तरह से करना हो कर सकते हैं, लेकिन कि अखंड और नश्वर दोनों को समझाया, तो ये बात तो सदगुरु श्री देवचंद्र जी महाराज ने समझाई है, बाकी और, और सब ने तो अनुमान किया। और रसूल ने क्या कहा वो बात भी आगे आएगी। खुली हकीकत मार्फत, अब सब ये यथार्थता और परमात्मा की पहचान दोनों ही बातें, दुनिया की यथार्थता, परमधाम की यथार्थता, परमधाम की पहचान, पूर्ण ब्रह्म की पहचान, ये सारी बातें स्पष्ट हो गई है। तो जाहिर करो फुरमान। अब हम जितने भी परमात्मा संबंधी आदेश हैं दुनिया में आए हैं, सब लोग बोलते हैं ये तो हमें तो परमात्मा का आदेश है। तो क्या-क्या बातें हैं, किन किन्हों ने कही है, किन किन ग्रंथों में किस किस प्रकार से, उन सारी बातों को मैं स्पष्ट कर देता हूँ, ऐसा कहना चाह रहे। तीनों गिरोह का बेवरा, तीनों ये समूह का, आत्माओं के समूह का विवरण। एक तो क्या है, एक रूहें और फिरस्ते, एक तो आत्माएं हैं और दूसरे फिरस्ते हैं, और तीसरी, तीसरी खलक आम, जो तीसरी आम खलक, ऐसे कते परंपरा में समझाया है। कुन्न कहते उपजे, परमात्मा ने तो ऐसे संकल्प कर दिया तो सृष्टि बनाना है बोल करके, तो वैसे बन गए, तो उसमें कुछ मेहनत करने की आवश्यकता ही नहीं पड़ी। तो वो कह रहे हैं उस, उस परंपरा के अनुसार रुए गिरो कही लाहौती, जो आत्माओं का समूह है उसको लाहौती ऐसा कहा। लाहौत अर्शी अजीम को ही लाहौत कहते हैं वो, तो हम वैदिक परंपरा से समझें तो वो परम धाम, तो उनको तो वो तो परम धाम के ऐसा कह दिया। और फिरस्ते जबरूती, और फिरस्ते हैं उन वो जबरूत के हैं। और गिरो जो तीसरी, तो ये जबरूत, तो ये सदरतुल मुंतहा उसके लिए जबरूत कहा है, उसी को कहीं पर सदरतुल मुंतहा ऐसा करके भी कहा है।
और गिरो जो तीसरी जो कही मलकुती, और तीसरा समूह है उनका संबंध मलकुत से है। तो अब मलकुत को तो इस ब्रह्मांड का श्रेष्ठ स्थान सतलोक, और दूसरे शब्दों में कहें तो वैकुंठ ऐसा करके भी माना जाता है। तो जीव सृष्टि का नियंत्रण तो वैकुंठ से ही होता है, जीव सृष्टि मूल रूप से वैकुंठ की नहीं है, वो सब अव्याकृत अक्षर की है, प्रणव ब्रह्म की है। अव्वल खासल खास रोहन की, गिरो फिरस्तन की खास कही। तो अव्वल का तात्पर्य प्रथम, श्रेष्ठ, तो श्रेष्ठ और खासल खास सर्वश्रेष्ठ, ये ब्रह्मात्मा का समूह सर्वश्रेष्ठ ऐसा माना। और गिरो फिरस्तन की खास कही, और फिरस्तों का समूह है उसको खास ऐसा कहा। और कुन्न की तीसरी, ये जो आम खलक भाई कुन्न कह करके तो जो ये पूरी दुनिया की सृष्टि हुई है तो वो तीसरी सृष्टि है, उसको आम खलक, तो सर्वसाधारण इस तरह से मान दिया। ऐसे कथे परंपरा में कहा है। दुनिया शरीयत फर्ज बंदगी, दुनिया ये आम खलक ये क्या करते हैं तो उनके लिए ये कर्मकांड है, शरीयत शरा के आधार पर चलने वाले हैं, तो ये दुनिया है। अभी जो लोग वो कहते हैं कि हम तो पक्के हैं ईमान के, तो इसलिए हम शराब पर चलते हैं, उनके लिए Prannath ji कहते हैं ये तो आम खलक की बात है, तो ये ये फर्ज बंदगी है। और फिरस्तों बंदगी हकीकत है, और फिरस्तों की बंद, ये तो फर्ज बंदगी किसको बोलते हैं कि चलो ये कर देना पड़ा पड़ेगा, ऐसा मान करके मेरी ड्यूटी है इसलिए करना पड़ेगा बोल करके कर देते हैं। ड्यूटी नहीं होती तो नहीं करते, अब नहीं करेंगे तो फिर कहीं ना कहीं मुश्किल हो जाएगी, ऐसा बोल करके कर देते हैं। तो वो एक प्रकार के फर्ज बंदगी होगी। तो इस, इस तरह से पूजा पाठ जो भी परमात्मा का चिंतन वो कर देना पड़ेगा, ये भी तो इस हिसाब से करते हैं। और फिरस्तों बंदगी हकीकत, और जो फिरस्ते हैं वो सच्चाई से करते हैं, तो उनको ऐसा नहीं होता है कि किसी को दिखाने के लिए चलो कर दिया, ऐसा नहीं। वो वो सचमुच ये तो हमें करना चाहिए, तो उस हिसाब से करते हैं। रूहों हकीकत इश्क और इन पे है मार्फत, जो ब्रह्मात्माएं हैं तो वो तो उनमें तो यथार्थता है, हकीकत सच्चाई है और प्रेम है, और इन पे है मार्फत, इनको ही परमात्मा की पहचान है, यही परमात्मा को पहचान सकते हैं, बाकी दूसरे लोग नहीं पहचान पाएंगे।
रूहें आशिक सोई लाहौती, जो आशिक आत्मा कही गई है, चाह परमात्मा के अनुरागिणी, उनको ही वो उनका स्थानीय घर ही परमधाम है। तो वो लाहौती कहने का तात्पर्य परमधाम की है, ऐसा कहा। इस तरह से समझना चाहिए। जाके अरश अजीम में तन, जिनके जिनका मूल शरीर ही परमधाम में है, जिनका मूल ही परमधाम में है। कया के दोस्त रूहें कदीमी, तो उसके लिए रसूल ने कहा था कि वो खुदा कहते हैं कि वो तो मेरे, वो तो हमेशा की है, वो सत्य है। और उनको ही रसूल ने कहा कि ये हमारे दोस्त वही हैं। कदीमी का तात्पर्य हमेशा के वो अखंड है। जो उतरे अरश से मोमिन, जो दिव्य परमधाम से दुनिया में उतरी हुई आत्माएं हैं, उनके लिए ऐसा कहा गया है। तो अब दूसरे तरफ में ये भी कह दिया, अरश कया दिल मोमिन, इन ब्रह्मात्माओं के हृदय में ही परमात्मा का वास है, तो वही धाम है। जो मोमिन दिल आशक, तो जो मोमिन दिल से परमात्मा को चाहते हैं, तो उनका अंदर से प्रेम है। सो मोमिन कछुए न राखई, तो वो बिना अर्श बका हक, तो ये ब्रह्मात्माएं अखंड परमधाम और पूर्ण ब्रह्म परमात्मा के अतिरिक्त किसी को अपने दिल में नहीं रखते हैं। कहने का तात्पर्य तो उनका वो स्मरण नहीं करते हैं। ठीक है, दुनिया देख लिया, बस हो गया। तो उनको परमात्मा के प्रति ही प्रेम है, दूसरों के प्रति कोई महत्व, दूस-, दूसरी वस्तुओं का परमात्मा के अतिरिक्त किसी का महत्व नहीं है, तो इसलिए कुछ नहीं रखते हैं का तात्पर्य ये है। सोई मोमिन जानिए, उनको ही ब्रह्मात्मा समझना, जो उड़ावे चौदह तबका, जो पूरे चौदह लोक को नश्वर समझते हैं, उड़ा देते हैं का तात्पर्य जिसको कोई सत्य नहीं समझते हैं, वो वही ब्रह्मात्माएं हैं। एक अरश के साहेब बिना और सब करे तरक। पूर्ण ब्रह्म परमात्मा परमधाम के स्वामी पूर्ण ब्रह्म परमात्मा के बिना, परमात्मा के अतिरिक्त सबको तो वो क्या करते हैं, तो उनका कोई अस्तित्व ही नहीं है, इस तरह से उनको नश्वर समझते हैं। तर्क करना तो एक प्रकार से तो वो नश्वर है ऐसा मानना। उतरे हैं अरश से, ऐसी आत्माएं ऐसे दिव्य धाम से उतरी है। वे कहे मोहम्मद मेरे भाई, उनके लिए मोहम्मद ने कहा वो मेरे भाई हैं।
जो आखिर को आवश्यक, और ये भी कहा वो आखिर में परमात्मा आएंगे उस समय वो भी आने वाले हैं। ये जो अहल इलाही, ये अहल का तात्पर्य उत्तराधिकारी है, इलाही उत्तराधिकारी कहने का तात्पर्य अखंड को समझने वाले, अखंड को जानने वाले वही होंगे, ऐसा उन्होंने कहा था। वे फकीर अतीम, वो फकीर है, और अतीम का तात्पर्य उनमें परमात्मा के अतिरिक्त तो कुछ भी नहीं चाहिए, कोई अहंकार नहीं। तो दीन, बड़े बड़े विनम्र समर्पित, तो उस अर्थ में। तो अभी आजकल कहते हैं डाउन टू अर्थ, ऐसा करके बिल्कुल विनम्र, जिनको कोई उसमें कोई अहंकार का कहीं लेस मात्र भी स्थान नहीं है। तो रसूल मोहम्मद ने खुदा से प्रार्थना करते हुए ये कहा था, मुझे उठाइए उन्हों में, तो मुझे भी उनके बीच में दोबारा उस उसमें उठाना। तो तो कब्र में सोने वाले हैं ना, तो फिर मुझे उन उस समय पर उठाना, तो उस समय मुझे भी शरीर धारण करवा देना, कहने का ये तात्पर्य। हक बरकत दुनिया में ने होशी सब इनों से। परमात्मा की बरकत का तात्पर्य परमात्मा की शक्ति। तो परमात्मा की शक्ति के विषय में वो सारा परिचय यही देंगे, होशी सब इनों से। तो दुनिया में इनसे ही परमात्मा की बातें की जाएगी, यही परमात्मा की पहचान करवाएंगे, अखंड की बात करेंगे। मोहे इल्म दिया हक ने, तो मुझे परमात्मा ने ज्ञान दिया। आ, सो इनों को देसी इमाम, तो जैसे तो मुझे भी पर, मुझे परमात्मा ही कुछ ज्ञान दे रहे हैं, थोड़ा बहुत मुझे पता चला है तो उनसे ही, तो इनको इमाम सब कुछ समझा देंगे। तो यहाँ इमाम कहने से सदगुरु। आखिर बड़ाई इनों की, तो आखिर समय में इनकी ही बड़ाई है, का तात्पर्य यही मान है। कहे मुसाफ हदीस तमाम, तो इस प्रकार की बातें मुसाफ में कुरान हदीस वगैरह जो भी, वैसे तो सामान्य रूप से जो मुसलमान हैं वही कुरान और हदीस को मुसाफ समझते हैं, तो बाकी दूसरे लोग हैं कथे परंपरा के, वो जो भी आप्त ग्रंथ है उन सबको मुसाफ कहते हैं। तो अब इसका तात्पर्य ये हुआ कि जिसमें परमात्मा संबंधी बात कही गई है वो सभी धर्म ग्रंथ तो उनके लिए कह रहे हैं, ऐसा समझना पड़ेगा। ए माग्या अली ए हक पे, तो अली ने भी अपने मालिक से ये मांग की थी, मुझे उठाइयो आखिरत, मुझे भी उनके समय में जब वो आएंगे, ब्रह्मात्माएं आएंगी, उस समय मुझे भी उठा देना।
मेहदी के यारों में ने, मेहदी के यारों में मैं पाऊँ ये निस्बत, तो मुझे यही आपके वो अब इसमें निस्बत कहने से अब यह है कि आप, आप मैंने आपकी अभी तक इबादत की है, प्रार्थना की है, तो बस मुझे इतना वरदान दे देना, इतनी मुझ पर कृपा कर देना, ऐसा उसने कहा। तो अब ये निस्बत का अर्थ तो संबंध होता है, मैं उनके साथ में उनके समय पर हूँ तो उनसे मेरा संबंध बनेगा ना, तो मैं ये लाभ प्राप्त कर सकूँ, इस तरह से तो उसने भी मांग की। इमाम जाफ़र सादिक, तो कोई सादिक, सादिक का अर्थ होता है आ, वो निष्ठावान, निष्ठावान व्यक्ति। तो ऐसा कोई इमाम जाफ़र करके कोई हुआ होगा, तो उसने भी उसके विषय में भी इन अलग-अलग ग्रंथों में अलग-अलग लोगों की बात लिखी है, उनमें से एक ये भी होगा। तो उन्होंने मांगे हक पे, उसने भी परमात्मा से ये प्रार्थना की है, मुझे उठाइयो आखिरत, मुझे भी उस समय उठा देना मेहदी के यारों में, जब मेहदी के यार आएंगे तो उस समय मुझे भी उठा देना। इस प्रकार से इन सब ने प्रार्थना की है। तो कहते हैं कि मूसा, इब्राहिम, इस्माइल, जिकरिया, एया, सलेमान, दाऊद माग्या मेहदी जमाना, उस वक्त उठाइयो सुभाना। वैसे देखा जाए तो जितने भी पैगंबर कहे गए हैं कि जिनको खुदा की अनुभूति हुई, उनमें से एक तो मूसा है। अब ये केवल कुरान में ही सब कुछ है ऐसा नहीं है, कहते परंपरा में बहुत ग्रंथ है। तो मूसा का भी ग्रंथ है, तो उसको तोरा कहते हैं, तोरा, तोरा, तोरा उसके लिए। तो वो मोसेस, अभी अंग्रेजी में मोसेस कहते हैं, तो वो है इब्राहिम, अब्राहम, अंग्रेजी में अब्राहम बोलेंगे तो इसमें इब्राहिम, उसमें फारसी में, अरबी में इब्राहिम, तो इस तरह से <clears throat> ये भी एक पैगंबर हुए हैं। इस्माइल, जिकरिया, एहिया, सलेमान, सुलेमान भी कहते हैं, दाऊद अंग्रेजी में उसको डेविड कहा। तो इन सब ने एक ही मांग की है, मेहदी जमाना, इमाम महदी जब आएंगे, उनकी जमात जब होगी, उस समय हमें भी उनके दर्शन करवाना, उनका, उनके संगत करवाना।
इस तरह से उन्होंने भी मांग की। उस वक्त उठाइयो सुभाना, हमें उस समय जिंदा करना का तात्पर्य क्या है? उस समय हमें भी शरीर धारण करवा देना। लिखा यूं फुरमान में सब आवेंगे पैगंबर, इस प्रकार फुरमान में लिखा गया है सब पैगंबर आएंगे। जासी जलती दुनिया सब पे कोई सके ना मदद कर। तो उस समय जो जो उनके अनुयायी है सब जलते हुए उनके पास जाएंगे, इस प्रकार से भी इन धर्म ग्रंथों में लिखा है। तो लेकिन वो सारे पैगंबर कोई भी उनको सहयोग नहीं कर पाएंगे। आखिर मोहम्मद छुड़ावसी जो अंतिम समय में आने वाले इमाम होंगे, जिनको इमाम महदी ये भी कहा, वही मोहम्मद हैं, वही मोहम्मद महदी है, वही छुड़ाएंगे उन सबको। और आग न छूटे किन से, दुनिया के आग से आ, कोई भी छुट छुटा नहीं सकता, वही छुटा सकते हैं। सब जले आग दोजख की, सब दोजख की आग में जलते रहेंगे, ये लिखा जाहिर फुरमान में। तो इन धर्म ग्रंथों में ये बातें स्पष्ट रूप से लिखी गई है। यही रखते हैं। श्री कृष्ण कन्हैया लाल की जय।
ए लिख्या जाहिर फुरमान में,
ए लिखा जाहिर फुरमान में,
आखर मोहम्मद छुड़ावशी,
आकर मोहम्मद छुड़ावसी,
और आगन छूटे किनाशे,
और आगन छूटे किन से,
सब जले आग दोजक की,
सब जले आग दोजख की।
ए लिख्या जाहिर फुरमान में,
ए लिखा जाहिर फुरमान में,
ए लिख्या जाहिर फुरमान में।
ए लिखा जाहिर फुरमान में।
श्री कृष्ण कन्हैया लाल की जय, श्री सतगुरु महाराज की जय, श्री प्राणनाथ प्यारे की जय, shri5 navtanpuridham की जय, जगत गुरु आचार्य श्री 108 Krishnamani ji Maharaj की जय।